नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज का जो मेरा वीडियो होगा वो होगा diabetes पे, sugar पे। दोस्तों कुछ अच्छी तरीके से खान पान, अगर आप अच्छी तरीके से अपना खाना पीना खा रहे हैं, किसी चीज़ की अति नहीं कर रहे हैं, जैसे कि मीठा, शक्कर, गुड़, ये सब चीज़ों का, तो आप जो है कभी भी आपको diabetes होने ही नहीं पाएगी। सिर्फ आपके तरीका तरीके पे है कि अगर अच्छी तरीके से आप हर चीज़ कर रहे हैं, खा रहे हैं तो। लेकिन अगर हो गई है तो भी कोई चिंता करने की बात नहीं है दोस्तों। बस आप चीनी से दूर रहिए, आलू से दूर रहिए, चावल से दूर रहिए, ठीक है। बाकी किसी भी चीज़ से आपको दूर रहने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये आपको जो मैं powder बनाने आज बता रही हूँ बनाना कि कितनी सारी चीज़ों से, ठीक है, हर चीज़ को आपको अलग-अलग लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हर चीज़ आपको एक साथ रहेगी, आपको एक साथ मिलेगी, क्योंकि आप एक साथ ये जितने भी हैं सब कुछ आप आयुर्वेदिक powder बनाने जा रहे हैं दोस्तों। और मुझे लग रहा है कि शायद you tube पे इस तरह से powder बनाना किसी ने नहीं सिखाया है जिस तरह से मैं आपको आज बता रही हूँ। मेरे बताए हुए अनुसार अगर आप बनाते हैं इन सब चीज़ों से, और सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आप इस powder को किस तरह से लेते हैं, ठीक है। अगर आप इस तरह से ले रहे हैं, बना रहे हैं, तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि 99% आप यकीन करें कि आप diabetes को मात दे सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। ये आ गया है powder, देखिए ये सब चीज़ें हैं। ये है दोस्तों अलसी। अलसी जो है diabetes में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है दोस्तों। इसमें ओमेगा थ्री होता है, फैटी, फैटी एसिड होता है दोस्तों, फाइबर से भरपूर होता है अलसी। sugar के जो, जो sugar हो जाता है दोस्तों, जो उसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जो बुरा प्रभाव होता है, वो अलसी पड़ने नहीं देती। इसलिए अलसी बहुत इंपॉर्टेंट है diabetes रोगों के लिए। makhana, makhana भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, क्योंकि इसमें जो है बिल्कुल भी sugar नहीं होता है, कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल भी नहीं होता है, इसलिए makhana दोस्तों बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। makhana आप शाम को डेली चाय के साथ या नाश्ते के साथ खा सकते हैं। नीम की पत्ती, दोस्तों नीम इतनी कड़वी होती है तो इसलिए नीम को जो है ना, जो ग्लूकोज आपका बनता है तो उस ग्लूकोज को नीम का जो powder होता है ना कड़वा, वो कम करता है। तो नीम आपके लिए रामबाण है, अमृत है। अगर आप नीम का powder या नीम की पत्ती ताज़ी आप कूच कूच के खा रहे हैं तो बहुत फ़ायदा करता है। रोज़ नहीं कूच के खा सकते, इसका powder बनाइए आप, ठीक है। नीम, ये sada bahar का फूल है, ये सूख गया है ना दोस्तों, तो ये आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। ये मैंने छाँव में सुखाया है। ये नीम की पत्ती, ये sada bahar का फूल, ये giloy, ये तीनों चीज़ों को मैंने जो है धूप में नहीं सुखाया है, छाँव में सुखाया है। तो ये जो sada bahar का फूल है दोस्तों, इसका अगर आप diabetes के पेशेंट हैं तो इसका पौधा, इसका जो छोटा सा होता है, आप अपने घर पे ज़रूर लगाएं, क्योंकि ये diabetes रोगों के लिए अमृत है दोस्तों, अमृत है। तो इससे आप बिल्कुल दूर ना रहें, इसको आप लगाएं। दो चार पाँच पत्ते जो फूल हैं वो आप खा सकते हैं, डेली नहीं खा सकते हैं, इस तरह से सुखा लीजिए, इसका powder बना लीजिए। ये है giloy.
ठीक है। तो giloy जो दोस्तों ये आपकी जो इम्यूनिटी पावर है वो बढ़ाती है। अगर इम्यूनिटी पावर आपका तेज़ है दोस्तों तो sugar अगर आपको है तो आपको कोई बीमारी अगर आने वाली है वो भी नहीं छू पाएगी अगर आप giloy का सेवन डेली करते हैं। डेली पाँच से छः पत्ते आप ताज़े खाइए, नहीं ताज़े अगर आपको मिल पा रहे हैं तो आप इसका powder बना लीजिए, ठीक है। तो ये तो हो गए इतने सारे पत्ते उत्ते, ठीक है। और मैं आपको दिखाती हूँ दोस्तों, एक थाली ये है, ठीक है। ये है मेथी। ये मेथी आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है बताने की कि sugar में कितना ज़्यादा फ़ायदा करती है मेथी, ठीक है। तो मेथी जो है आपका फैट कम करता है, मोटापा भी कम करता है, कड़वी होती है, इसलिए sugar लेवल को कम करता है, ग्लूकोज बनने नहीं देता है। badam, badam में कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल कम होता है, बिल्कुल sugar नहीं होता, ये आपको ताकत देती है, इसलिए badam जो है आप अपने powder में शामिल ज़रूर करें दोस्तों। ये है indra jaw। indra jaw दोस्तों मतलब ये अमृत है। Diabetes के रोगों को 99% ये सिर्फ indra jaw ही एक ऐसी चीज़ है दोस्तों कि आपका sugar लेवल बिल्कुल ख़त्म कर सकता है। ये इतना कड़वा और इसमें इतनी ताकत होती है। तो indra jaw तो समझ लीजिए कि आपको इस powder में शामिल ही करना है। ये है chana, भुना हुआ chana है दोस्तों। इसमें इतनी शक्ति होती है, अगर आप ताम झाम और कुछ पत्तियों का नहीं करना चाहते हैं तो सिर्फ indra jaw ले लीजिए, भुना हुआ chana ले लीजिए, badam ले लीजिए, ठीक है। इसका तीनों का भी powder आप बना करके रख सकते हैं, तीनों ही काफ़ी होगा आपकी diabetes को कम करने में, ठीक है। भुना हुआ chana ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। ये है dalchini। dalchini दोस्तों बहुत ज़्यादा sugar में फ़ायदा करती है। इसको आप जो powder चाहे जैसे powder बनाएं, dalchini ऐड करें। अगर dalchini नहीं पीसना चाहते हैं तो इस तरह से आप पतंजलि से पिसी हुई dalchini, dalchini जो है ले लीजिए, ठीक है। इसको किस तरह से डाल करके अभी पीना है वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। dalchini बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल अदा करती है sugar को ख़त्म करने में, ठीक है। ये हो गया। ये है sauf। sauf दोस्तों जितनी भी चीज़ें हैं उसको डाइजेस्ट करती है, आपका हाजमा दुरुस्त रखती है। कोई भी चीज़ आप खाते हैं तो उसको पचाने में पूरा काम करती है, पूरा रोल अदा करती है sauf, ठीक है। इतनी सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि आपको कोई भी चीज़ अकेले नहीं खानी है कि ये sauf खाना है, अब ये chana खाना है, अब सुबह सुबह मेथी खानी होगी, अब अलसी का लाओ powder खा लेते हैं। तो आपको ऐसा कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों। ऐसा powder आप अपने लिए बना के रखिए। अब क्या करना होगा दोस्तों, ये तो सब चीज़ सूखे हुए हैं, ये तो पिस जाएगा, ठीक है। लेकिन ये जो हैं बारिश, इस समय भी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है यहाँ पे कानपुर में, तो इन सब चीज़ों को बस कढ़ाई को गरम करें, कढ़ाई को गरम करके बस आपको डालना है, इसको भूनना नहीं है, तो डालना है, बस इसको गरम करना है ताकि ये ठीक से पिस जाए। ठीक है, देखिए ये थोड़ा सा हो गई ना, सीले सीले से हो गए हैं, तो बस इतना करना है। ये सब मैं करके आपको दिखाती हूँ। उसके बाद कैसे लेना है ये powder, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपके फ़ायदे के लिए है। बहुत मेहनत करी हूँ इस वीडियो में, इसको सुखाया, इसको सुखाया, इसको सुखाया कि आपको फ़ायदा मिल सके, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। ये देखिए दोस्तों, ये हल्का सा मैंने इसको भून लिया है। अब देखिए ये थोड़ा सा पिस जाएगा तो ये जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। जैसे ये अलसी है, इसको हल्का सा हल्का सा बस कढ़ाई कढ़ाई गर्म करना है, बस इतना करना है, भूनना नहीं है किसी चीज़ को। बस अब इसको मैं पीस के आपको दिखाती हूँ। इसको भी पीसना है और साथ में ये सब जो चीज़ें हैं इसको भी पीसना है। तो ये सब पीस के मैं powder बनाती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि आपको लेना कैसे है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये देखिए, ये पिस गया है, ये एक बढ़िया सा powder बन गया है। देखिए ये आपके सामने है। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहती हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कि आपको diabetes में, sugar में सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा करता है दोस्तों वो है एप्पल साइडर विनेगर, मतलब कि सेब का सिरका। ठीक है, सेब का सिरका आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा, और गन्ने का सिरका नहीं, सेब का सिरका। तो ये मैंने लिया है पतंजलि से। और क्या है कि आप अगर परचून की कोई बड़ी दुकान होगी तो वहाँ आपको मिल जाएगा, अमेज़ॉन पे मिल जाएगा। ये वाला मुझे कुछ कम पसंद आया है क्योंकि जो एक सिरका आता है उसमें मदर लिखा होता है, उसमें नीचे सेब का पल्प जमा होता है, तो वो बहुत अच्छा होता है। लेकिन ये जो है इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है, मतलब किसी दा, दाल में डाल लीजिए, सब्जी में डाल लीजिए, और सुबह उठ कर के मतलब जब कुछ ना खाए पिए रहें तो जब आप ये पान, ये powder, ठीक है, ये powder लीजिए एक चम्मच, और फिर आपको क्या है पानी लेना है एक गिलास, ठीक है, एक चम्मच powder, एक गिलास पानी। अगर आपको dalchini इसमें नहीं मिली है, नहीं पीसे हैं, तो आप इसमें आधी चम्मच dalchini मिलाएंगे इस पानी में। अगर आप पीस लिए हैं तो कोई बात नहीं, नहीं तो इस तरह से पीसी पीसी powder ले लीजिए और जो भी powder बनाइए ये dalchini इसमें ऐड कर दीजिए, नहीं तो इस पानी में डालिए। ठीक है, अब क्या करना है, जो ये सिरका है तो सिरके को दोस्तों आपको ढक्कन इसका बहुत बड़ा होता है, पूरा ढक्कन नहीं लेना है, एक चम्मच, एक चम्मच सेब का सिरका दोस्तों इसमें डाल दीजिए। ठीक है, ये पड़ गया। अब दोस्तों क्या करना है ना कि एक चम्मच ये जो powder लीजिए, इसको अपने मुंह में फाँक लीजिए। फाँकने के बाद आप ये पानी पी लीजिए।
आप यकीन मानिए कि मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप शुगर के पेशेंट हैं तो आप जो है सेब का सिरका ऑर्डर ज़रूर करें। अगर आप ऑर्डर नहीं कर पा रहे हैं तो आप जो है किसी परचून की दुकान या पतंजलि से आप सेब का सिरका अपने लिए ले ही आइए दोस्तों, देर बिल्कुल भी मत करिए, ठीक है। और इसको जो है ज़रूरी नहीं कि खाली आप पानी में पी रहे हैं, आप दाल में खाइए, सब्जी में खाइए, लेकिन सुबह बासी मुँह आपको ये पानी पिएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा शुगर में कंट्रोल होगा। तो इस तरह से ये powder लेना है। और अगर जो है नहीं ले, इस तरह से नहीं कर रहे हैं तो आप क्या करें, एक चम्मच powder लीजिए, इसी पानी में डाल दीजिए। मैं इसलिए नहीं डाल रही हूँ कि मुझे ये पानी पीना है। अब ये powder बन गया है, अब इसे जिसको ले जाना हो ले जाइए दोस्तों। बस इतना सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपको थोड़ा सा वीडियो पसंद आया हो दोस्तों, आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आऊँ, तो मेरे channel बेहद इम्पॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, इसको आप लेकर ही आइएगा, ठीक है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ये पानी और ये powder और ये सिरका आपके दोस्तों, ठीक है। बाय बाय दोस्तों।